स्वागत है दोस्तों आप सभी का फिर से एक नए वीडियो में आपका अपना ही चैनल original Khiladi पर। ठीक है, तो South Africa T twenty league का ये मैच जो है J S K versus D S G के बीच में आज रात में नौ बजे से खेला जाएगा। कौन से खिलाड़ी इस मैच के अंदर फ्लॉप होंगे सौ परसेंट वो भी बताऊंगा। कौन से खिलाड़ी जो है चलेंगे सौ परसेंट चलेंगे ही चलेंगे वो भी बताऊंगा। grand league का टीम किस तरीके से बनेगा इस मैच के अंदर वो भी बताऊंगा। ठीक है, तो वीडियो को कर दीजिए लाइक और चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। ठीक है, और वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि कौन सा खिलाड़ी चलेंगे, कौन सा खिलाड़ी फ्लॉप होंगे, किसको कप्तान बनाना है, किसको उपकप्तान बनाना है। तो अगले पाँच मिनट के लिए आप हो जाइए तैयार और हो सके तो हेडफोन का यूज कर लीजिए, काफ़ी अच्छा रहेगा आपके लिए। चलिए अब देखते हैं क्या कुछ होने वाला है इस मैच के अंदर। सबसे पहले अगर प्लेइंग इलेवन का अगर मैं बात कर लूँ तो डी एस जी के तरफ से डिकॉक मिल जाएगा, एम ब्रिज की मिल जाएगा, टॉनी डी जॉर्जी मिल जाएगा, जे एस मत मिलेगा, एच क्लासेन मिलेगा, डब्लू मुल्डर मिलेगा, के पॉल मिलेगा, केशव महाराज मिलेगा, नवीन मिलेगा, एन अहमद, जे डाला। ठीक है, इधर से डी फेरारिया रहेगा, फैफ डुप्लेसिस रहेगा, रिजा हेंड्रिक रहेगा, एल डुपुलू रहेगा, डब्लू मैडसेन रहेगा, मोइन अली रहेगा, डी ब्रासवेल रहेगा, एन बर्गर रहेगा, एल विलियम्स रहेगा, इमरान ताहिर रहेगा, के साइमंड्स रहेगा। तो ये कुछ प्लेइंग इलेवन है जो आपको ये खिलाड़ी जो है आपको खेलते हुए नज़र आ सकते हैं इस मैच के अंदर। ठीक है, तो इसमें आपको करना क्या है कि देखिए, कभी भी आप, बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि जो टीम बनाते हैं और दो ओवर का मैच होता है, उनचास रुपया आप लगाए और दो ओवर का मैच होता है और पता चलता है कि आप जो एंट्री लगाए हैं ना वो एंट्री भी चला गया। आप सोचते हैं किसी तरह से एंट्री आपका जो है वापस आ जाए, आप यही सोचते हैं, लेकिन आपको ऐसा नहीं करना है। जैसे देखिए दो ओवर का मैच होगा ना, नब्बे परसेंट लोग पहले ही हार मान लेते हैं कि हम हार गए भाई, हमारा एंट्री वापस मिल जाए। तो आपको इस तरह से टीम नहीं लगाना है। टीम लगाने का कुछ अलग ही मेथड है, वो मेथड आपको अपनाना है। इस तरीके से आपको टीम लगाना है। इधर देखिएगा कि आप इधर मैं सात खिलाड़ी जो है इधर निकाल के रखा हूँ, सात खिलाड़ी निकाल के रखा हूँ, जिसमें एच क्लासेन है, डिकॉक है, एम ब्रिड्सकी है, एल do पुल्लू है, जे स्मथ है, एल विलियम्स है और जे डाला है। ये सात खिलाड़ी हैं। इस सात खिलाड़ी में से जो है आपको तीन से चार खिलाड़ी तीन से चार खिलाड़ी सौ परसेंट फ्लॉप होंगे इस मैच के अंदर। वीडियो को स्किप मत करिएगा, नहीं तो आप नहीं समझ पाएंगे। क्लासेन है, डिकॉक है, एम ब्रिड्सकी है, एल do पुल्लू है, जे स्मथ है, एल विलियम्स है और जे डाला है।
ये सात खिलाड़ी जो हैं इसमें से तीन से चार खिलाड़ी सौ परसेंट इस मैच के अंदर जो है आपको फ्लॉप दिखेंगे। ठीक है, अब बात कर लेते हैं कि इधर जो है ये खिलाड़ी अगर फ्लॉप होंगे फिर आपको जिताएगा कौन? कोई ट्रम्प खिलाड़ी भी तो होना चाहिए। ट्रम्प खिलाड़ी देखिए इधर मैं निकाल के रखा हूँ, डी फेरारिया है, विकेट कीपर के सेक्शन में आपको ये खिलाड़ी दिख जाएगा, डी फेरारिया। उसके बाद बैटिंग सेक्शन में बात करते हैं, टॉनी डी जॉर्जी, ये खिलाड़ी आपको दिखेगा। इधर डब्लू मेडसेन है, ये खिलाड़ी आपको दिखेगा। कीमो पॉल है, डी ब्रासवेल है, इमरान ताहिर है और नवीन है। ये भी सात खिलाड़ी है। इस सात में से तीन से चार खिलाड़ी सौ परसेंट जो है काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस करने वाला है इस मैच के अंदर। इस सात में से तीन से चार खिलाड़ी आपको लेना है और इस सात में से तीन से चार खिलाड़ी आपको छोड़ देना है। ठीक है, इधर से तीन से चार को आप छोड़ेंगे, इधर से तीन से चार को आप रखेंगे। ये मैं एक टीम की बात कर रहा हूँ। एक टीम अगर जो आप लगा रहे हैं तो ये फार्मूला लगेगा। अब अगले जो टीम बनेगा, दूसरा टीम बनेगा, तीसरा टीम बनेगा, और ज़्यादा टीम भी आपको नहीं लगाना है। तीन से चार, ज़्यादा ज़्यादा पाँच, पाँच से प्लस मत करिएगा, पाँच से ज़्यादा टीम आप मत लगाइएगा। तो इसमें से तीन से चार खिलाड़ी जो है आपको छोड़ना है और इसमें से तीन से चार खिलाड़ी जो है आपको रखना है। और इसमें जो सात खिलाड़ी मैं दिखाया हूँ ना, ये जो भी होता है कंटेस्ट होता है, मान लीजिए बीस लाख का कॉन्टेस्ट है, उसमें अस्सी परसेंट बंदे जो होंगे, अस्सी परसेंट टीम जो लगेगा उसमें आपको ये सातों खिलाड़ी आपको दिखेगा। अस्सी परसेंट टीम में जो है ये सातों खिलाड़ी आपको दिखेगा। और इसका रिजल्ट क्या होगा कि दो ओवर का मैच होगा, दो से तीन ओवर, और जो बंदा ये सातों खिलाड़ी को अपने टीम में रखा रहेगा वो बस यही सोचेगा कि हमारा एंट्री किसी तरह से वापस आ जाए। यही कुछ होने वाला है इस मैच के अंदर, आप याद रखिएगा। इस सात में से तीन से चार आपको लेना है, तीन से चार चार आपको छोड़ना है। और अगला टीम जो बनेगा, सेकेंड टीम जो बनेगा, उसमें से आप इसमें से कॉम्बिनेशन करेंगे। कॉम्बिनेशन कैसे करेंगे, जैसे क्लासेन को आप रख रहे हैं, डिकॉक को आप छोड़ दीजिएगा। अगले टीम में क्लासेन को छोड़ दीजिएगा, डिकॉक को रख लीजिएगा। इस तरह से आपको दो से तीन खिलाड़ी जो है चेंज करना है।
एक इधर से चेंज कर दीजिए, एक इधर से चेंज कर दीजिए। जैसे फेररिया को रख रहे हैं तो जॉर्जी को छोड़ दीजिए, ठीक है। फेररिया को रख रहे हैं, जॉर्जी को छोड़ दीजिए, दूसरे में जॉर्जी को रख लीजिए, फेररिया को छोड़ दीजिए, ठीक है। इस तरह से आपको कॉम्बिनेशन करना है, तभी ये कॉम्बिनेशन जो है काम करेगा। देखिए कॉम्बिनेशन बनाने का भी तरीका होता है, नहीं तो ऐसा ना हो कि आप खिचड़ी बना देंगे ना, आप पांच टीम लगाएंगे या कोई भी टीम आपका रैंक नहीं करेगा। तो कॉम्बिनेशन बनाने का तरीका यही है, जैसे फेररिया को आप रख रहे हैं, जॉर्जी को छोड़ दीजिए, या जॉर्जी को रख रहे हैं फेररिया को छोड़ दीजिए। इधर डिकॉक को रख रहे हैं तो क्लासेन को छोड़ दीजिए, क्लासेन को रख रहे हैं तो डिकॉक को छोड़ दीजिए। तो क्लासेन अगर चलेगा तो पहला टीम में तो आपका है ही, चलेगा। अगर फ्लॉप होता है तो दूसरे टीम में आपका डिकॉक है, वो चल जाएगा। इस तरह से आपको कॉम्बिनेशन बनाना है। इधर देखिए एक चीज़ और मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, कहाँ गया कहाँ गया ये खिलाड़ी देखिए, मोइन अली। मोइन अली अगर तीन से चार नंबर पे अगर बैटिंग करने के लिए आता है, मोइन अली अगर तीन से चार नंबर पे अगर बैटिंग करने के लिए आता है तो आप एक टीम में मोइन अली को कप्तान भी ट्राई कर सकते हैं। उसके बाद इधर हो गया एक खिलाड़ी, ये है इमरान ताहिर। देखिए इमरान ताहिर को मैं इधर भी निकाल के रखा हूँ। इमरान ताहिर एक टीम में आप इसको कप्तान या उप कप्तान ट्राई कर सकते हैं इमरान ताहिर को। तो टीम आपको कुछ इस तरह से लगाना है। देखिए ये जो आप बाईस खिलाड़ी देख रहे हैं, ग्यारह इधर और ग्यारह इधर, इसी में से ये खिलाड़ी निकला हुआ है, सात इधर सात इधर। तो ये सात जो है ये फ्लॉप होने वाले हैं और ये सात जो है चलने वाले हैं। अब इस हिसाब से आपको कॉम्बिनेशन बनाना है, इसमें से तीन चार लेना है और इसमें से तीन चार लेना है। अगले टीम में इसमें एक बदल दीजिएगा, इसमें एक बदल दीजिएगा। बाकी के चार पांच खिलाड़ी जो हैं फिक्स रहेंगे। जैसे इधर डुप्लेसी हो गया, हेंड्रिक हो गया, इधर एन बर्गर है ये खिलाड़ी हो गया, इधर केशव महाराज है ये खिलाड़ी हो गया। ये सब खिलाड़ी जो है फिक्स रहेगा। बाकी उसके बाद आप इसमें से तीन चार लीजिएगा, इसमें से तीन चार लीजिएगा, टीम आपका बन के तैयार हो गया। अब बात कर लेते हैं कप्तान उपकप्तान। देखिए कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा होता है। मैं एग्जांपल देता हूं कि बीस लाख या पच्चीस लाख या तीस लाख टीम लगता है। वहां पर अगर आप इस तरह से कप्तान उपकप्तान बनाइएगा, जैसे डुप्लेसी को आप कप्तान कर रहे हैं, उसके साथ देख लीजिए इधर डिकॉक को अगर उप कप्तान कर देते हैं, ये टीम कभी भी रैंक नहीं करेगा।
दो चार ओवर थोड़ा देर के लिए आपका लगेगा कि आपका रैंक जो है काफ़ी अच्छा रहेगा, लेकिन ये चीज़ जो है इधर इसको डुप्लेसी को कप्तान करके इधर डिकॉक को जो है वाइस कैप्टन करेंगे, आप कभी नहीं जीत पाएंगे, कभी भी रैंक आपका अच्छा नहीं आ सकता है। तो रैंक अच्छा आने के लिए आपको क्या करना है, जैसे डुप्लेसी को अगर कप्तान कर रहे हैं, डुप्लेसी को अगर कप्तान कर रहे हैं तो इधर से इमरान ताहिर को आप वी सी करिएगा, ठीक है। दूसरा चॉइस ये बनता है, इधर से अगर ये खिलाड़ी डी ब्रासबेल, ऑलराउंडर सेक्शन में आप देखिएगा डी ब्रासबेल, इसको आप कप्तान करके, डी ब्रासबेल को कप्तान करके इधर एच क्लासेन जो है इसको वाइस कैप्टन कर सकते हैं, या इधर T de Zorzi, Tony de Zorzi जो है इसको आप सी वी सी कप्तान या उप कप्तान करके इसके साथ नवीन नवीन को आप सी वी सी कर सकते हैं। या डुप्लेसी को अगर कप्तान आप करना चाहते हैं, सॉरी डिकॉक को अगर कप्तान करना चाहते हैं तो डिकॉक के साथ आप नवीन को वी सी बना सकते हैं। ये कुछ तीन से चार चॉइस होने वाला है इस मैच के अंदर। लेकिन आप याद रखिएगा कि ये चीज़ जो मैं बताया हूँ ये चीज़ सौ परसेंट काम करेगा। इसमें से तीन से चार खिलाड़ी जो काफ़ी नामी नामी खिलाड़ी है ना, डिकॉक हो गया, क्लासेन हो गया, ये एल्डो पुल्लू है, जे एस मत है, एल विलियम्स है, जे डाला है, काफ़ी खतरनाक खिलाड़ी हैं ये सब। लेकिन इस मैच के अंदर इसमें से तीन से चार खिलाड़ी जो है सौ परसेंट फ्लॉप होंगे इस मैच के अंदर। और इसमें से तीन से चार खिलाड़ी आप देख लीजिएगा, आप स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिए, इसमें से तीन से चार खिलाड़ी जो है सौ परसेंट अच्छा परफॉर्मेंस करेगा। आपको लगेगा कि इसको कप्तान या उपकप्तान बनाना चाहिए। देखिए खिलाड़ी कोई छोटा और बड़ा नहीं होता है, खिलाड़ी कोई छोटा और बड़ा नहीं होता है। इधर देखिए इमरान ताहिर है, पिछले तीन चार मैच से कोई अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर रहा है। इस मैच के अंदर हो सकता है ये खिलाड़ी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस कर दे, दो से तीन विकेट निकाल के आपको दे सकता है इमरान ताहिर। इमरान ताहिर और नवीन, ये दोनों खिलाड़ी जो है काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस करने वाले हैं इस मैच के अंदर। तो दोस्तों मेरे ख्याल से आप समझ गए होंगे कि इस मैच में आपको कैसे टीम बनाना है, कौन से खिलाड़ी चलेंगे, कौन से फ्लॉप होंगे, इसका कुछ अंदाज़ा आपको लग गया होगा। अब लास्ट में जाते जाते आपको एक बात बोल दूं, ये यूट्यूब चैनल है original Khiladi, इसको आपको सब्सक्राइब कर लेना है। उम्मीद करता हूँ आप लोग सब्सक्राइब कर लिए होंगे, क्योंकि ये चैनल जो मैं अपने लिए नहीं बनाया हूँ, ये आप सभी का चैनल है। मैं पिछले वीडियो में भी बोला हूँ, इसमें भी बोल रहा हूँ, ये आप सभी का चैनल है original Khiladi. तो मेरे ख्याल से आप लोग समझ गए होंगे किस तरह से आपको टीम बनाना है इस मैच के अंदर। चलिए, thank you very much.